आज मुझे साधी करोगे कि घर में कुछ ऐसा बड़ा धमाका हो जाएगा कि आप भी सोच के हैरान रह जाएगे दरसल पारस और सेहनाज जो हैं वो आपस में ही भिड़ जाने वाले हैं दरसल जो आचल है वो अंकीता पे ये इलजाम लगा देंगी और कह देंगी कि अंकीता आप अगर दूसरे किसी का हाथ पकड़ते हो ये सब करते हो वो मुझे नहीं पसंद और ये सारी चीजें आप पे सोभा भी नहीं देती हैं क्योंकि आप पारस के लिए आए हो तो यहाँ पे जो पारस है और सहनाज मैं इसी बात पे आपस में लड़ लेते हैं दरसल आज गौतम गुलाटी आएंगे गलतियां बताने की कौन कैसा जा रहा है शो में तो जब सहनाज ये सुनेंगी कि आचल ऐसा ऐसा बोल रही हैं अंकीता के बारे में तो यहाँ पे सहनाज जो है वो बहुत ज़्यादा गुसा हो जाती है और कहती हुई नेजर आती है कि तू होती कौन है कि दूसरों के करेक्टर पे उंगली उठाने वाली पहले तू खुद को देख ले ये कर ले वो कर ले मतलब बहुत सारी बाते बोलेंगी तो यहाँ पे पारस जो है वो बहुत ज़्यादा गुसा हो जाएंगे सहनाज पे कि सहनाज अराम से बात कर आवाज नीचे करके बात कर समझी किसी को हक नहीं है कि कोई भी किसी से उंची आवाज में बात करे तो क्या बोल रही है किसको बोल रही है बता तूर को समझ नहीं आता मुझे ही नहीं पसंद अंगीता किसी के साथ बैठे और जो गौतम गुलाटी है चुप-चप खड़े होके देखेंगे और बस यही देखते रह जाएंगे वो कि कौन क्या बोल रहा है और क्यों बोल रहा है आपको बताते चले दोस्तों कि सहनाज और पारज जो है वाप फिर पारज जो है वो उठके चले जाते हैं तो दोस्तों अब आपको क्या लगता है यहाँ पर किसकी गलती है नीचे कमेंट सेक्षन में अपनी राय लिखके जरूर बताएं यहीं सब देखने को आपको मिलेगा धन्यबाद